लोकसभा चुनाव में उड़ीसा और झारखंड में भारतीय जनता पार्टी के चुनावी प्रचार में छत्तीसगढ़ के भाजपा नेताओं को अब अहम ज़िम्मेदारी मिली है। मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय उप मुख्यमंत्री अरुण साव, प्रदेश भाजपा अध्यक्ष किरण सिंह देव सहित अन्य नेता चुनावी सभा लेने के साथ ही रैली में शामिल हो रहे हैं। इस संबंध में उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने कहा है कि ओडिशा, झारखंड से प्रदेश का संबंध रहा है। जहाँ भी पार्टी को ज़रूरत पड़ेगी, वहाँ छत्तीसगढ़ के नेता प्रचार के लिए जाएँगे और पार्टी के लिए काम करेंगे।
निश्चित रूप से छत्तीसगढ़ का उड़ीसा और झारखंड से प्रत्यक्ष संबंध रहा है और इसके कारण से पार्टी ने उड़ीसा और झारखंड में छत्तीसगढ़ के नेताओं को चुनाव के लिए भेजा है। चुनाव में वहाँ के कार्यकर्ताओं को सहयोग करने के लिए भेजा है और जहाँ भी पार्टी को जरूरत पड़ेगी छत्तीसगढ़ के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता जाएँगे, पार्टी के लिए काम करेंगे।
उप मुख्यमंत्री अरुण साव ने दावा किया कि इस लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी छत्तीसगढ़ में सभी 11 सीटों पर जीत हासिल करेगी। इस बार लोकसभा चुनाव में पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं के मतदान का प्रतिशत अधिक होने पर उन्होंने कहा कि वास्तव में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार बनने के बाद महिलाओं के लिए काम हुआ है। महिलाओं की सशक्तिकरण के लिए अलग अलग अभियान चलाए जा रहे हैं, जिससे महिलाओं में जागरूकता आई है।